आई सी सी की मीटिंग तो काफी चल रही है, लेकिन आज होनी है रियल मीटिंग जिसके अंदर मोहसिन नकवी साहब भी जो है वो शामिल है, इस मीटिंग का हिस्सा होंगे। आज पी सी बी जो है वो ज्यादा लग रहा है कि जो बजट है आई सी सी का उसको अप्रूव करवाएगा। वो फिर
भाई पी सी बी का चैंपियन ट्रॉफी पर डट जाना कि भाई चैंपियन ट्रॉफी तो पाकिस्तान में ही होगी, इंडिया तो पाकिस्तान आएगा ही आएगा, इसके इसको लेके इसके अलावा पी सी बी ने एक बड़ी खबर इसके साथ सुना दी है, एक बड़ी खुशखबरी सुना दी है इंडिया और पाकिस्तान की सीरीज को लेकर, और पाकिस्तानी फैंस का तो भाई दिल जो है ना बाह बाह हो गया खुशी से।
चैंपियंस ट्रॉफी जाहिर सी बात है दो हज़ार पच्चीस का मामला गर्मा गर्म है और आई सी सी की एनुअल जनरल मीटिंग भी चल रही है। आज बहुत इंपॉर्टेंट दिन है क्योंकि आज एक्चुअली आप लोग को जिस तरह बताया जाता है उन्नीस को ही हो जाएगा, बीस को ही हो जाएगा, मैंने आपको बताया ना उन्नीस को।
दोस्तों चैंपियन ट्रॉफी का मामला अभी सॉल्व नहीं हुआ था, लेकिन पी सी बी ने एक और नया मुद्दा जो उठा दिया है। मैं वीडियो बनाता हूं तो आप लोग कहते हैं कि यार आप हमेशा पी सी बी की गलतियां ही बताते रहते हो, लेकिन आप मुझे बताएं कि जब सही काम कोई करेगा ही नहीं तो हम बताएंगे कैसे।
भाई इंडिया और पाकिस्तान की सीरीज की बातें चल रही हैं, पी सी बी की इस हवाले से एक बड़ी अपडेट है और ये जो प्रपोजल है ये किस तरह से एग्जीक्यूट होगा और पाकिस्तान इंडिया की सीरीज हमें फाइनली देखने को मिलेगी नहीं मिलेगी, क्योंकि
क्या पता इंडिया पाकिस्तान के मैच से रिलेटेड या इंडिया के पाकिस्तान आने से रिलेटेड भी बात हो जाए। एक तरह जो खबरें आ रही थी चैंपियंस ट्रॉफी जिसको कहते हैं ना इस वक्त हाइब्रिड मॉडल में हो गया, पूरी पाकिस्तान के अंदर ये तो कहानी चल रही है, लेकिन दूसरी जो शॉकिंग खबर आई है वो ये आई है कि पी सी बी ये प्लानिंग करके पाकिस्तान से निकला श्रीलंका के लिए कि हाँ
फाइनेंशियल कमेटी आज बैठेगी जिसमें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस में जो फाइनेंशियल नुकसान हुआ उसकी वजह से दो रिजाइन भी सामने आए, उसके ऊपर चर्चा होगी, उसके ऊपर बहस होगी, उसके ऊपर बात होगी। और फिर आप लोगों ने ये सुना था ना कि वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सी एफ ओ जो हैं और जो आई सी सी के जो सी एफ ओ अंकुर खन्ना, उन्होंने मिलकर एक बजट तैयार किया। उस बजट
हो रही है जिसमें जो है ये भी शायद तय हो जाए कि चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान में होगी या न्यूट्रल वेन्यू के तहत होगी, लेकिन साथ में और भी जो है वो चैंपियन ट्रॉफी के लिए बजट भी जो है डिस्कस होगा। वर्ल्ड कप में जितना लॉस हुआ आई सी सी को उसके हवाले से बातचीत होगी।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आपका स्वागत करते हैं हम अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस समय श्रीलंका में आई सी सी की मीटिंग चल रही है, जो उसके टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से घाटा हुआ है उसको लेकर कि वहाँ अमेरिका में मैच हुआ जहाँ पर आई सी सी को बहुत ज़्यादा घाटा हो गया है। अब चैंपियन ट्रॉफी उसको करवाना है जो पाकिस्तान में होगा, वहाँ पर भारत जाने वाला नहीं, जिससे उसको घाटा होने वाला है, इसीलिए श्रीलंका में मीटिंग चल रहा है। वहीं मीटिंग में पाकिस्तान वाले तैयारी करके आए हैं कि हम भारत से कहेंगे कि बायलेटरल सीरीज खेले, द्विपक्षीय सीरीज, जो उसको फ़ायदा होगा। अगर भारत वहाँ पर पाकिस्तान नहीं जाता है तो पाकिस्तान से वो द्विपक्षीय सीरीज एक टी ट्वेंटी की खेले, जिसको लेकर वहाँ के नकवी साहब ने बोला है कि हम भारत से एक सीरीज करवाने की कोशिश कर रहे हैं, चैंपियन ट्रॉफी हमारी हो या ना हो, लेकिन द्विपक्षीय सीरीज हम लोग कराएंगे और यू ए ई में भी खेल सकते हैं। तो दोस्तों आइए देखते हैं पाकिस्तानी मीडिया में और क्या बातें हो रही हैं, फिर मिलते हैं वीडियो के अंत में।
viratkohli और रोहित शर्मा बड़े बड़े प्लेयर हो गए हैं, पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने बायलैटरल सीरीज में इतने मैचेस नहीं खेले, टेस्ट मैच कोई खेला नहीं है इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ। तो अब ये सीरीज के हवाले से जो बड़ी एक्साइटमेंट वाली खबर निकल के आई है, बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, तो भाई उस बारे में आप लोगों के साथ बात करेंगे। और उसके अलावा हसन अली ने इंडिया के पाकिस्तान चैंपियन ट्रॉफी के हवाले से टूर करने या ना करने को लेके एक बड़ी वार्निंग दे दी है इंडियन टीम को और बी सी सी आई को। तो उस बारे में भी बात करेंगे कि भाई हसन अली कहां से उठ के इंडिया को वार्निंग दे रहे और क्या वार्निंग दे रहे और इंडिया हसन अली की वार्निंग को किस तरह से देख रहा है। और उसके अलावा इंडिया और पाकिस्तान वुमेन्स ने आज अपने मैचेस खेले, छोटी टीम के अलावा मैचेस खेले। पाकिस्तान वुमेन्स ने भी एक जबरदस्त किस्म का कमबैक किया और
लेकिन साथ में अब न्यूज़ बड़ी आ चुकी है कि पी सी बी के चेयरमैन मोहसिन नकवी साहब यहाँ से एक और जो है वो चीज़ तय करके गए हुए हैं कि हमने जाना है, वहाँ पर जाके इंडिया से ये रिक्वेस्ट करनी है कि जो आप चैंपियन ट्रॉफी तो हमारे साथ खेल रहे हैं, लेकिन साथ में बायलैटरल सीरीज जो है टी ट्वेंटी वो जो है वो आप हमारे साथ खेलें, और खेलें कहाँ पर, न्यूट्रल वेन्यू के ऊपर खेलें। एक साइड आप उस मीटिंग में जाके बी सी सी आई को मना रहे होंगे कि यार चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान में आके खेलो, दूसरी साइड आप उसी मीटिंग में बी सी सी आई से ये बात कर रहे होंगे कि यार हमारे साथ एक बायलैटरल सीरीज खेलो और वो पाकिस्तान में नहीं बल्कि न्यूट्रल वेन्यू के ऊपर खेलो। आगे से बी सी सी आई सीधा अगर ये सवाल करे कि अगर सीरीज जो है वो आपके यहाँ ना खेलें, वो बायलैटरल सीरीज जो है वो न्यूट्रल वेन्यू पे खेलें, फिर चलें जो है वो चैंपियन ट्रॉफी भी हम जो है वो न्यूट्रल वेन्यू पे ही खेल लेंगे। आपको अगर बायलैटरल सीरीज जो है वो न्यूट्रल वेन्यू पे खेलने से कोई मसला नहीं है तो चैंपियन ट्रॉफी भी हम अपने मैचेस जो है वो न्यूट्रल वेन्यू पे खेल लेंगे।
हम भारत को बायलैटरल सीरीज की ऑफर देंगे कि हमारे साथ सीरीज खेले न्यूट्रल वेन्यू के ऊपर। दोबारा अगर आपको नहीं समझ लगी दोबारा बता देते हैं, भारत की टीम के साथ तीन मैचेस की series T twenty series P C B इस उम्मीद के साथ गया है कि चैंपियंस ट्रॉफी के बाद एक सीरीज भी करवाई जाए इंडिया के साथ, कोई भी विंडो खाली मिले उसके साथ इंडिया के साथ सीरीज हो जाए इंडिया वर्सेस पाकिस्तान की चैंपियंस ट्रॉफी के बाद। और ये जिसको कहते हैं ना फैसला, कजाफी स्टेडियम आपको पता ही है पी सी बी का हेडक्वार्टर है, वहां के ऊपर जिसको कहते हैं ना लंका जाने से पहले ये फैसला इन्होंने किया था कि ये प्रपोजल लेके गए हैं। अब समझ से बाहर है कि एक तरफ आप भारत को मना नहीं पा रहे कि आप जिसको कहते हैं ना पाकिस्तान में आके खेलें, वो कहते हैं हाइब्रिड मॉडल में हमने आप, आपके साथ खेलना है, फिर दूसरी तरफ आप उनको ऑफर भी दे रहे हो हाइब्रिड मॉडल के तहत जिसको कहते हैं सीरीज खेलने की। समझ नहीं लगी, मतलब कि आप पहले ये कह रहे हो कि आप पाकिस्तान में आके खेलो, चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में होनी चाहिए, फिर दूसरी तरफ उनको ये ऑफर दे रहे हो कि जो सीरीज है वो न्यूट्रल वेन्यू पे खेल लो। जब सीरीज का न्यूट्रल वेन्यू आप डिस्कस करोगे तो वो आगे से नहीं कहेंगे फिर चैंपियंस ट्रॉफी भी न्यूट्रल वेन्यू के अंदर हो।
बजट को भी आज प्रपोज किया जाएगा। सो बेसिकली आज काफ़ी हद तक इंडिकेशन मिलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि आप लोग को मैं याद दिलाता चलूँ जो फाइनेंशियल कमेटी है उसका हेड कौन है, उसका हेड है जय शाह। सो जय शाह जाहिर सी बात है अपने चेयर के चेयरमैनशिप जो फाइनेंशियल कमेटी की वो करते हैं उसके अंडर ये बजट को डिस्कस करेंगे, तो कहीं ना कहीं आपको इंडिकेशन ज़रूर मिलेगी। मोहसिन नकवी भी कल रात कोलंबो पहुंच चुके हैं, आज से वो मीटिंग का हिस्सा बनेंगे। सो आज और कल दो इंपॉर्टेंट डेज हैं चैंपियंस ट्रॉफी दो हज़ार पच्चीस, क्या होने जा रहा है क्या नहीं होने जा रहा, इंडिया अपना मुद्दा रखेगा नहीं रखेगा, अभी या फाइनेंशियल कमेटी के ऊपर बात होगी, क्योंकि फाइनेंशियल कमेटी भी बहुत सारे सिग्नल आपको दे देगी। इंडिया का मुद्दा बहुत बाद में आएगा, फाइनेंशियल कमेटी का मुद्दा उससे पहले आएगा। क्योंकि देखिए मैं आप लोग को थोड़ा सा लेमैन नॉलेज दे दूं। होता ये है कि एक बजट बनता है एक टूर्नामेंट का, वो बजट आप प्रपोज कराते हो। अब जो फाइनेंस कमेटी का हेड है वो जाहिर सी बात है अगर उसने उस बजट पे अप्रूव कर दिया तो उसका मतलब है कि एक ही जगह पे होस्टिंग की बात
ले सकते। और आपने देखा होगा कि नेपाल ने यू ए ई को शिकस्त दी है, सो यू ए ई नेपाल से पुरानी टीम है, तो उस टीम को शिकस्त दी है, तो वेल एंड गुड।
हम्म।
India ने इसी तरह लपेटा है अपने मैच में जो मुखालिफ टीम को, यू ए ई को, तो इंडिया का को भी जीत मिल गई, पाकिस्तान को भी जीत मिल गई, दोनों टीमें खुश हो गई। मसला ये है कि हमारी, हम ये नहीं कह रहे थे कि हमारी टीम को हमने कोई क्रिटिसाइज किया, हम तो कह रहे हैं कि कंपेटिटिव क्रिकेट में आप बहुत पीछे हैं। ठीक है, आप हरा लिया आपने, this is good. अभी आगे जाके आपको जो है वो हल्की फुल्की टीमों से अभी तो मुकाबला हो रहा है, लेकिन जब अगर आप सेमीफाइनल में पहुंच जाते हैं तो फिर आपका ऑब्वियसली तगड़ी टीम के साथ मुकाबला होगा। तारीफ तब बनेगी जब पाकिस्तान की टीम जो है वो सेमीफाइनल तक पहुंच के सेमीफाइनल में जीतेगी। और फिर मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कि अगर पाकिस्तान सेमीफाइनल जीता जाता है तो
मतलब समझ से बाहर है कि पी सी बी के दिमाग में चल क्या रहा है। चैंपियंस ट्रॉफी इस वक्त ज्यादा इंपॉर्टेंट है सीरीज से ज्यादा। पैसा कमाना साफ नजर आ रहा है कि सीरीज करवानी है। ऑस्ट्रेलिया पीछे पड़ा हुआ है, इंग्लैंड पीछे पड़ा हुआ है। और मैं आपको बता दूं, इंडिया नहीं मानेगा। इंडिया मानेगा तो सिर्फ एक ही सूरत में मानेगा कि इंडिया के अंदर जिसको कहते हैं ना सीरीज आप करवाओ, तब फिर आपने भागना है। शायद आप मान भी जाओ, शायद कोई डील हो जाए कि हम आपके साथ सीरीज इंडिया में आके खेलेंगे, आप चैंपियंस ट्रॉफी आके हमारे साथ खेलो, शायद ऐसा हो जाए और ये बड़ी अच्छी डील होगी। लेकिन लेकिन जो ये ऑफर लेके जा रहे हैं कि बायलैटरल सीरीज भारत के साथ खेलनी है, बायलैटरल सीरीज करवाएंगे, इसका अभी कोई टाइम बनता था?
बहुत डबल डील होगी।
पहले आप उनसे चैंपियंस ट्रॉफी के मुद्दे के ऊपर पूरा जिसको कहते हैं ना फाइनल टॉक कर लें। मतलब आपको पता है बजट एक पास होना है चैंपियंस ट्रॉफी जो पाकिस्तान में होनी है।
हाँ जी, चैंपियंस ट्रॉफी।
आपको पता है आई सी सी का फाइनेंशियल मिनिस्टर कौन है?
कौन?
मिस्टर जय शाह।
ओए होए।
फिर आपके पास क्या जवाब बचेगा? यानी कि यार ये कोई समझदार लोग जो है बैठे हुए हैं, आप मुझे ये बता दें, एक साइड आप डिमांड कर रहे हैं कि यार चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान से बाहर किसी भी सूरत में हम होने ही नहीं देंगे, दूसरी साइड आप उसी बोर्ड को जो अपनी टीम को पाकिस्तान नहीं भेज रहा है उसी के सामने आप ये एक जो है वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं यार बायलैटरल सीरीज जो है वो हम खेलते हैं और न्यूट्रल वेन्यू पे खेल लें। यानी कि ये कुछ समझ आने वाली बात है। इस पी सी बी की हरकत से आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि कितने समझदार लोग जो है वो पी सी बी में बैठे हुए हैं। चलें आप ये भी मान लें कि ये सीरीज जो है वो अगर हो जाती है तो इसमें नुकसान किसी का नहीं है, बी सी सी आई का भी फायदा है, पी सी बी का भी फायदा है, पैसा आएगा भाई साहब, रेवेन्यू जो है जनरेट होगा, कोई इसमें जो है नुकसान नहीं है। लेकिन अगर फायदा इसमें बी सी सी आई अपना देखे ना, बी सी सी आई फिर पी सी बी को क्या बोलेगा? बी सी सी आई बोलेगा चलें अगर आप कह रहे हैं कि न्यूट्रल वेन्यू पे, तो चलें फिर इंडिया में कर लेते हैं, आप अपनी टीम को इंडिया में लेके आए, पाँच छः टी ट्वेंटी मैचेस हम खेल लेंगे।
दूसरी तरफ इंडिया सेमीफाइनल जीत जाएगी और इंडिया की टीम जो है वो फाइनल जीत जाएगी। ये भी मुझे ही लगता है कि मतलब एक और कप इंडिया के नाम हो जाएगा। इंडिया की टीम हमसे बहुत आगे है उस्मान, हमें ये मान लेना चाहिए। हम बड़े धड़ल्ले की बातें करते हैं और बड़ा बातें करते हैं कि जी पाकिस्तान ये और पाकिस्तान वो। मैं बहुत डिसअपॉइंटेड हूँ पाकिस्तान की क्रिकेट को लेकर के। पाकिस्तान की cricket day by day down हो रही है, इंडिया की क्रिकेट डे बाय डे मजबूत हो रही है। हमारा उनके साथ कोई मुकाबला नहीं।
दोस्तों आपने देखा पाकिस्तानी मीडिया बोल रहा है कि भारत से पाकिस्तान द्विपक्षीय सीरीज खेलना चाहता है और चैंपियन ट्रॉफी भी भारत अगर पाकिस्तान नहीं आता है तो किसी दूसरे जगह पर खेल सकता है, जैसे श्रीलंका में या यू ए ई में कहीं भी खेल सकता है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती है शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।